स्कंदपुरानांतरगत चातुर्मास महात्मिय चातुर्मास्य में इष्टवस्तू के परित्याग तथा नियम पालन का महत्व ब्रह्माजी कहते हैं मनुष्य सदा प्रियवस्तू की इच्छा करता है अथा जो चातुर्मास्य में भगवान नारायन की परिती के लिए अपने प्रियभोगों का पूर्ण प्रयत्न पूर्वक त्याग करता है उसकी त्यागे हुई वेवस्तू ये उसे अक्षय रूप में प्राप्त होती है जो मनुष्य स्रध्धा पूर्वक प्रेवस्तू का त्याग करता है वो अनन्त फल का भागी होता है धातु पात्रों का त्याग करके पलाश के पत्ते में भोजन करने वाला मनुष्य ब्रह्म्ह भाव को प्राप्त होता है गुरुहस्त मनुष्य ताम्बे के पात्र में कदापी भोजन न करे चोमासे में तो तामबे के पात्र में भोजन विशेश रूप से त्याज्य है मदार के पत्ते में भोजन करने वाला मनुष्य अनुपम फल को पाता है चातुर मास्य में विशेशत वटके पत्र में भोजन करना चाहिए चातुर मास्य में भगवान विश्णू की प्रीती के लिए ग्रुहस्त आश्रम का परित्याग करके बाह्य आश्रम का सेवन करने वाले मनुष्य का पुनर जन्म नहीं होता मिर्च छोड़ने से राजा होता है रेश्मिवस्त्रों के त्याग से अक्षे सुख मिलता है उडद और चना छोड़ देने से पुनर जन्म की प्राप्ति नहीं होती चातुर मास्य में विशेशत काले रंग का वस्त्र त्याग देना चाहिए नीले वस्त्र को देख लेने से जो दोश लगता है उसकी शुद्धी भगवान सूर्य नारायन के दर्शन से होती है कुसुम्भरंग के परित्याग करने से मनुष्य यमराज को नहीं देखता केशर के त्याग से वो राजा का प्रिय होता है फूलों को छोड़ने से मनुष्य ग्नानी होता है शैया का परित्याग करने से महान सुख की प्राप्ती होती है असत्य भाशन के त्याग से मोक्ष का दर्वाजा खुल जाता है चातुर मास्य में परनिन्दा का विशेश रूप से परित्याग करे परनिन्दा महान पाप है परनिन्दा महान भई है परनिंदा महान दुख है और परनिंदा से बढ़कर दूसरा कोई पातक नहीं है परनिंदा को सुनने वाला भी पापी होता है चोमा सेमी केशों का सवारना त्याग दी तो वह तीनों तापों से रहित होता है जो भगवान के शयन करने पर विशेशत नख और रोम धारन किये रहता है उसे प्रती दिन गंगास नान का फल मिलता है मनुष्य को सब उपायो द्वारा योगियों के ध्ये भगवान विश्णू को ही प्रसन्न करना चाहिए समस्त वर्नों एवं स्रेश्ट पुर्शों के द्वारा भी भगवान स्रीहरी का ही चिंतन करना चाहिए भगवान विश्णू के नाम से मनुष्य घोर बंधन से मुक्त हो जाता है चातुर मास्य में उनका विशेश रूप से स्मरन करना उचित है करककी संक्रांती के दिन भगवान विश्णू का भक्ति पूर्वक पूजन करके प्रशस्त एवं शुब जामुन के फलों से अर्ग्य देना चाहिए अर्ग्य देते समय इस भाव का चिंतन करे छे महिने के भीतर जहा कही भी मेरी मृत्यू हो जाए तो मानो मेने स्वयम ही अपने आपको भगवान वासुदेव के चरणों में ही समर्पित कर दिया सर्वथा प्रयत्न करके भगवान जनार्धन का सेवन करना चाहिए जो मनुष्य भगवान विश्णू की कथा, पूजा, ध्यान और नमस्कार सबकुछ उनी स्रीहरी की प्रसनता के लिए करता है वो मोक्ष का भागी होता है सत्य स्वरूप सनातन विश्णू, वर्नाश्रम धर्म के स्वरूप है जन्म मृत्यू आदी के कष्ट का उन्ही के द्वारा नाश होता है अथा, चातुर मास्य में विश्येश रूप से वरत द्वारा स्रीहरी को ही ग्रहन करना चाहिए तपो निधी भगवान नारायन के शयन करने पर अपने इस शरीर को तपस्या द्वारा शुद्ध करना चाहिए भगवान विश्णू की भक्ती से युक्त जो वरत है, उसे विश्णू वरत जानों धर्म में समलगन होना तप है वरतों में सबसे उत्तम वरत है ब्रह्माचर्य का पालन ब्रह्माचर्य तपस्या का सार है और ब्रह्माचर्य महान फल देने वाला है इस लिए समस्त कर्मों में ब्रम्हचर्य को बढ़ावे ब्रम्हचर्य के प्रभाव से उग्रत अपस्या होती है ब्रम्हचर्य से बढ़कर धर्म का उत्तम साधन दूसरा नहीं है विशेशत चातुर मास्य में भगवान विश्णू के शयन करने पर ये महान व्रत संसार में अधिक गुण का रखे ऐसा जानो जो इस वैश्नव धर्म का पालन करता है वो कभी कर्मों से लिप्त नहीं होता भगवान के शयन करने पर जो यह प्रतिग्ना करके कि है भगवान मैं आपकी प्रसनता के लिए अमुक सत्कर्म करूंगा उसका पालन करता है तो उसी को व्रत कहते है वह व्रत अधिक गुणोवाला होता है अग्ने होत्र, ब्राम्हन भक्ती, धर्म विश्यक स्रध्धा, उत्तम बुद्धी, सत्संग, विष्णु पूजा, सत्य भाषन, रदैमे दया, सरल्ता एवं कोमल्ता, मधुर्वानी, उत्तम चरित्रमे अनुराग, वेद पाठ, चोरी का त्याग, अहिमसा, लज्जा, शम मन और इंद्रियों का सम्यम, लोप, क्रोध और मोह का अभाव, इंद्रे सम्यम में प्रेम, वैदिक कर्मों का उत्तम ज्ञान तथा, स्री कृष्ण को अपने चित्त का समर्पन, ये नियम जिस पुरुष में स्थिर है, वो जीवन मुक्त कहा गया है, वह पातकों से कभी ल इतन ही होता, एक बार का किया हुआ व्रत भी सदेव महान फल देने वाला होता है, चातुर मासे में ब्रह्माचरिय आदी का सेवन अधिक फलद होता है, चातुर मासे व्रत का अनुष्ठान सभी वर्नके लोगों के लिए महान फल दायक है, व्रत के सेवन में लगे हुए मन मनुष्य द्वारा सर्वत्र भगवान विश्णू का दर्शन होता है। प्रशन होता है।